नहीं नहीं, देखिए, चुनाव लड़ने के लिए जो आवश्यक है, जो नॉर्म्स हैं, उसके तहत ही लोग चुनाव लड़ते हैं। अगर उसमें विधायकों के बारे में अगर इस प्रकार के कोई नॉर्म्स नहीं है कि विधायक के लड़ने पर कोई प्रतिबंध नहीं है तो बिल्कुल लड़ेंगे, लेकिन प्रयास यही होता है, जैसे मैं भारतीय जनता पार्टी में हूँ, प्रदेश का अध्यक्ष हूँ, तो हमारा प्रयास होगा कि नॉन विधायक लोग चुनाव लड़ें।
प्रदेश बीजेपी मुखिया के इस बयान के बाद कयास लगने लगे हैं कि महापौर पद के लिए बीजेपी नए और युवा चेहरों पर दाव लगा सकती है। नए जोश और नए कलेवर में आया संगठन उपचुनाव में जरूर सिंधिया से कमिटमेंट के कारण टिकट वितरण में अपनी भूमिका नहीं निभा पाया, लेकिन अब नगरीय निकाय ऐसा पहला मौका होगा जब प्रदेश संगठन अपनी शक्ति का प्रदर्शन करेगा। लेकिन गैर विधायक को टिकट देने में कई पैच भी है। मसलन भोपाल में बीजेपी के पास कृष्णा गौर के अलावा दूसरा कोई जिताऊ चेहरा नहीं है। पहले नए चेहरे राजू मालवी पर दाव लगाकर बीजेपी झटका खा चुकी है। congress से विभा पटेल ने उन्हें हराया था, लिहाजा कृष्णा गौर पर दाव लगाना बीजेपी के लिए जरूरी भी है और मजबूरी भी है।
नहीं, हमारी पार्टी में कोई दावेदारी नहीं होती है। हमारी पार्टी में कार्यकर्ताओं की योग्यता के अनुसार हमारा संगठन, हमारा नेतृत्व निर्णय लेता है और जो निर्णय वो लेता है वो सबको मान्य होता है। तो जो निर्णय होगा पार्टी का, संगठन का, उसे हम सब मान्य करेंगे।
बात करें इंदौर की तो यहाँ विधायक रमेश मेंदोला को नज़रअंदाज करना आसान नहीं होगा। बीजेपी महासचिव के खासम खास मेंदोला मंत्री पद नहीं मिलने की एवज में महापौर पद पर दावेदारी कर सकते हैं। लेकिन इंदौर बीजेपी में महापौर पद की रेस में पूर्व आईडीए अध्यक्ष मधु वर्मा, पूर्व विधायक जीतू जिराती भी शामिल है। उधर congress में सत्ता जाने के बाद विधायकों के पुनर्वास की तैयारी है। इंदौर में congress विधायक और पूर्व मंत्री जीतू पटवारी, congress विधायक संजय शुक्ला और congress प्रदेश उपाध्यक्ष अर्चना जायसवाल महापौर टिकट के दावेदारों में आगे हैं।
ताल ठोकने का काम और वीडियो जारी करने का काम ये congress में ही हो सकता है। मैंने जैसे कहा कि भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता जो हमारी पार्टी संगठन तय करता है, हम लोग सब प्रण प्राण से उसके पीछे लग जाते हैं।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अपने आप को बातें बहुत बड़ी बड़ी करती हैं कि सिद्धांतों वाली पार्टी है, लेकिन सारे सिद्धांत अब पिछले मध्य प्रदेश की जनता देख रही है, पिछले छः माह में सब धरे की धरे रह गए हैं। कार्यकर्ता जो भारतीय जनता पार्टी का बताते थे कि नीचे से ऊपर तक आता है उसको अवसर देते हैं वो, लेकिन अवसर किनको दिए गए? जो दूसरी पार्टी से गद्दारी कर कर उनकी पार्टी में शामिल हुए। तो भारतीय जनता पार्टी कहती कुछ है और करती कुछ है।
congress नए चेहरों को मैदान में लाने की बात कह रही है। congress ने यह भी ऐलान कर दिया है कि प्रभारी भोपाल से नियुक्त होंगे और हर जिले में टिकट तय होंगे। लेकिन जब लक्ष्य जीत का हो तो पार्टी के फार्मूले बदल भी जाते हैं। ऐसा दोनों दलों में पहले हुआ भी है। इस लिहाज से देखें तो जीत को आधार बनाकर बीजेपी इंदौर में और भोपाल में विधायकों को मौका दे सकती है। बाकी सीटों पर पार्टी गाइडलाइन का पालन किया जा सकता है, क्योंकि राजनीति में मध्यमार्गी यानी बीच का रास्ता चुनना सबसे अच्छा विकल्प माना जाता है।
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है मेयर पर चेहरों का पेंच। ये बड़ा सवाल है जो bjp में ही नहीं बल्कि हर राजनीतिक दल में पूछा जाता है। जब उसके पास योग्य उम्मीदवारों की एक बड़ी जमात हो जाती है और ये बड़ी जमात, चूंकि जब आपके पास प्रतिभाशाली नेता और जिताऊ चेहरों की एक बड़ी भीड़ है और इस भीड़ में वो लोग जो लंबे समय से कतार में लगे हैं और अपनी बारी की प्रतीक्षा कर रहे हैं, उनके भीतर कहीं ना कहीं हताशा और कुंठा का भाव बढ़ने लगता है। क्योंकि विधायक भी आप, महापौर भी आप, आगे और कोई बड़ी जिम्मेदारी आई तो मंत्री भी आप, तो फिर ये कठिनाइयां बढ़ने लगती हैं कि आप बात करते हैं सबको साथ लेकर चलने की, सबको समानता के साथ आगे बढ़ाने की, लेकिन जब बात आती है तो आप देखते हैं कि या तो एक ही परिवार से टिकट चलने लगते हैं या फिर महापौर की बात है तो जो पहले महापौर रह चुके हैं महापौर का पद उनको दिया जाता है। अगर आप केंद्रीय bjp या केंद्रीय नेतृत्व को देखें bjp के, तो वो इस फिलॉसफी के खिलाफ है। छत्तीसगढ़ में डॉक्टर रमन सिंह पूर्व मुख्यमंत्री, उनके पुत्र को टिकट नहीं दिया गया। ये एक बहुत बड़ा फैसला था जिसने चौंकाया। सुशील मोदी जी को जिस तरह राज्यसभा भेजकर संकेत दिया गया कि बहुत समय हो गया बिहार की राजनीति से, अब आप थोड़ा केंद्र की राजनीति की तरफ रुख करिए या एक अलग किस्म की राजनीति की तरफ रुख करिए। इसके पहले अटल आडवाणी जी और मुरली मनोहर जोशी जी और सुमित्रा जी को लेकर जो निर्णय हुए, वो भी ये बताते हैं कि केंद्रीय नेतृत्व तो एक साफ मंशा को लेकर आगे बढ़ रहा है कि बार-बार लंबे समय तक राजनीति में कई महत्वपूर्ण पदों पर रहने के बाद एक कहीं ना कहीं भाव होना चाहिए कि अब आप चलिए, जिससे आपके पीछे खड़ा व्यक्ति आगे आए। क्या किसी ने सोचा था कि बिरला जी को ये मौका मिलेगा? विरले ही मिलता है ये मौका और बिरला जी आज लोकसभा अध्यक्ष हैं। तो madhaya pradesh में भी ये सवाल पूछा जा रहा है कि क्या वही रमेश मेंदोला जी, वही कृष्णा गौर और तमाम वो चेहरे, तो फिर हम जो खड़े हुए हैं लंबे समय से कतार में, हमारा क्या होगा? आप कहते हैं जिताऊ एलिमेंट नहीं है। अरे भैया, आपका संगठन मजबूत है, आप बनाइए जिताऊ एलिमेंट। और लोग तो हमेशा ये देखते हैं कि एक फ्रेश ब्लड जो है, दिल्ली में जिस तरह नगर निगम में सारे टिकट bjp ने बदले और उसके बेहतर नतीजे रहे, तो ये कहना भी उचित नहीं है कि जोखिम लेना एक अच्छी परंपरा नहीं है। आज इसी पर हम बात करेंगे। मिलिए उन मेहमानों से जो हमारे साथ हैं। भोपाल स्टूडियो में मेरे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिक विश्लेषक दिनेश गुप्ता जी, बहुत स्वागत करता हूं सर। हमारे साथ हैं राहुल कोठारी जी, bjp के युवा नेता, प्रवक्ता और उपचुनाव में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका भी उनकी रही है और अब आगे क्या महत्वपूर्ण भूमिका होगी इस पर भी सबकी निगाहें होंगी और खुद राहुल जी के मन में जिज्ञासा होगी, लेकिन bjp का अनुशासित मन खुलकर बोलता नहीं है। योगेश यादव जी हैं हमारे साथ, congress के सीनियर लीडर और सेवा दल के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष, उनका भी मैं स्वागत करता हूं। दिनेश जी, पहली टिप्पणी मैं आपकी लेकर ही आगे बढ़ूंगा। किस तरह आप देखते हैं bjp में इस द्वंद्व को, जो निश्चित तौर पर वीडी शर्मा जी तक पहुंचा होगा, तभी उन्होंने संभलते संभलते भी वो ये कह गए कि ऐसा कोई नियम नहीं है कि विधायक को महापौर का टिकट नहीं मिलना चाहिए, लेकिन फिर भी हमारी कोशिश होगी कि जो गैर विधायक हैं वो समायोजित हों। जी।
शरद जी देखिए, जो चेहरे सामने होते हैं तो स्वाभाविक तौर पर उनको लेकर एक अटकलबाजी शुरू हो जाती है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर जब कृष्णा गौर भोपाल की मेयर रही और आज विधायक हैं और फिर ओबीसी महिला के लिए आरक्षित हो गया हो जब महापौर का पद, तो स्वाभाविक तौर पर एक नाम सामने आ जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इंदौर में भी जो स्थितियां हैं तो उसमें रमेश मेंदोला जी मंत्री बनने की बहुत दिनों से लाइन में है, तो एक ये लगा कि एक संभावना है।
हम्म।
तो इस तरह जो है एक अटकल जब लगती है तो फिर उस पर जो है एक फार्मूले की भी तैयारी होने लगती है कि किस किस तरह की अटकलबाजी होती है।
हम्म।
फिर पार्टी ये सोचती है कि हम क्या केवल इसी जगह खड़े रहेंगे या इसी चेहरे के साथ यदि हम पिछले पंद्रह साल से राजनीति कर रहे हैं तो आगे यदि हमें राजनीति करनी है तो कितने साल, क्योंकि फिर वो विधानसभा का चुनाव भी रहता है, फिर एक ही व्यक्ति को शायद रिपीट करना संभव नहीं होता। तो प्रवेश और निर्गम दोनों गेट हर राजनीतिक दल में होना चाहिए। मतलब यदि आप निर्गम यदि बंद है तो फिर प्रवेश आप नए को दे नहीं सकते। तो भारतीय जनता पार्टी इसे बड़ी खूबसूरती से करती है। आप देखिए, कहीं भी देखिए कि वो जो है एक विकल्प पहले से तैयार करने लगती है और निचले पदों से ही वो शुरू करती है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि ये जो एक्सरसाइज है स्थानीय जो निकायों के जो चुनाव हैं, शहरी निकायों के, उसमें वो एक अगले दस पंद्रह बीस साल की जो राजनीति है उसका खाका भी इसी चुनाव में तैयार करेगी।
हम्म।
तो वो ये चेहरे होंगे या नए, तो अभी जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होगा और उनका जो फार्मूला बनेगा उसमें बहुत सारी चीज़ें सामने आएंगी।
हम्म। बिल्कुल आपने ठीक कहा। और निकाय के चुनाव ही दरअसल एक नर्सरी माने जाते हैं राजनीति की, और मध्य प्रदेश के भी bjp congress के अधिकांश बड़े नेता जो इस समय चमक रहे हैं प्रदेश की राजनीति में, राष्ट्रीय राजनीति में, वो दरअसल निकाय चुनाव से ही निकले हैं, चाहे आप बात करें नरेंद्र सिंह तोमर जी की या फिर digvijay सिंह जी की। निकाय चुनाव से एक बहुत हम्बल शुरुआत करके ये नेता तेजी से आगे बढ़े। राहुल जी क्या उम्मीद करें, नए चेहरे होने ही चाहिए? आखिर राहुल कोठारी जी अपनी जिम्मेदारी जो निभा रहे हैं पूरी प्रतिबद्धता के साथ, अब उनकी भी पारी हो सकती है और उनकी पीढ़ी की भी पारी हो सकती है और पार्टी निश्चित तौर पर ऐसा सोच भी सकती है।
देखिए शरद जी, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो अध्यक्ष जी हमारे वी डी शर्मा जी की एक बाइट के बारे में लगातार चर्चा दो दिनों से चल रही है। कल से उन्होंने दोपहर में बात बोली थी, कल दोपहर में ही आरक्षण हुआ था और उसके चंद मिनटों बाद ही उनकी बाइट ले ली गई थी।
हम्म। हम्म।
जिस तरीके से एक राजनीतिक व्यक्ति ओवर कैलकुलेटिव होता है अपने शब्दों को बोलने के मामले में, उस हिसाब से मीडिया भी आजकल ओवर सिलेक्टिव हो गया है। जो बातें आगे बोली गई, पीछे बोली गई, वो सब साफ हो जाती हैं और केवल वही शब्द निकल कर आते हैं जो अपने आप में खबर बन जाते हैं। वी डी शर्मा जी ने जो पूरी बातें बोली हैं, निश्चित रूप से वो अपने आप में अलग तरह की हैं। उसमें कहीं ना कहीं इस बात का भाव भी है कि सामूहिक नेतृत्व की भारतीय जनता पार्टी है, मिलकर सारी चीज़ें तय की जाएंगी। लेकिन हमारा सोचना है कि जहां तक नए युवाओं की बात है या नए जोश की बात है, इसमें तो निश्चित रूप से पार्टी हमेशा से काम करती रही है। अभी दिल्ली की चर्चा दिनेश गुप्ता जी कर रहे थे, निश्चित रूप से एक बड़ा नवाचार उस समय किया गया था, बहुत सफल वो हुआ था अपने आप में। और आज हम देख सकते हैं कि दिल्ली में जो केजरीवाल की सरकार है उसके सामने भी हमारी निगम जो है बहुत मजबूती से टिकी हुई है। लेकिन एक और महत्वपूर्ण बात है जो आपकी चर्चा में आपने शुरू में प्रोमो में दिखाया, जो बीस साल इक्कीस साल पुराना हमारा चुनाव था जिसमें राजू मालवीय जी इलेक्शन लड़ी थी, आज उन्नीस सौ निन्यानवे की भाजपा में और दो हज़ार बीस की भाजपा में बहुत फर्क आ चुका है। पंद्रह सत्रह साल की हम लोग सत्ता में यहाँ रह चुके हैं और जनता हमारा काम देख चुकी है। नगरीय निकायों के मामले में आप जानते हैं वैसे भी भारतीय जनता पार्टी का जो नगर की जनता उससे विशेष प्रेम हमेशा रहा है, उनका भी हमारे प्रति स्नेह हमेशा ज़्यादा रहा है। लेकिन हमें लगता है कि जो पूरा मामला, ये चाहे पंचायत के चुनाव की हम बात करें या इनकी बात करें नगर चुनाव की, सब में कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी जिस तरीके से मजबूत रणनीति के साथ जमीन पर उतरेगी, वही हमारी सक्षमता का सबसे सफल मंत्र साबित होने वाला है। आज आप जानते हैं कि congress पार्टी, मुझे लगता है अपना नाम बदलकर madhya pradesh Congress committee headquarter Delhi कर ले तो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि कमलनाथ जी दिल्ली से रिमोट से बैठकर अब सत्ता यहाँ चलाना चाहते हैं, जो चलने नहीं वाली, संगठन चल नहीं सकता। और हमें लगता है congress पार्टी आज तक अपनी हार का मंथन नहीं कर पाई है, क्यों उनका दस परसेंट वोट का एक बड़ा लैंडस्लाइड हुआ उसके कारणों में वो नहीं जा पाए। इसलिए आने वाले चुनाव में भी निश्चित रूप से वो अपनी गर्त में जाएंगे, लेकिन भाजपा उनके भरोसे नहीं रहेगी कि वो अपने आप में गर्त में जा रहे हैं। भाजपा अपनी मजबूत रणनीति के दम पे और नए जोश के माध्यम से इस चुनाव को जीतेगी।
योगेश जी, क्या कहेंगे आप? एक तरफ बात हो रही है bjp के प्रदेश अध्यक्ष की तरफ से, एक संकेत है उनका कि हम कोशिश ये करेंगे कि गैर विधायक एकोमोडेट हो। मसला bjp का है, आपकी पार्टी का मसला नहीं है, लेकिन ये एक अच्छा मैसेज है और ये इम्प्लीमेंट जितना अधिक संख्या में होगा आप भी इत्तेफाक रखेंगे, क्योंकि लंबे समय से आप भी congress में अपनी पारी की प्रतीक्षा कर रहे हैं, बेहिचक मैं ये बात मैं तो कह सकता हूँ, और हर दृष्टि से आप योग्यता और तमाम प्रतिमानों पर भी खरे उतरते हैं, लेकिन राजनीति के कुछ मापदंड ऐसे होते हैं जो किसी एक तरफ कई बार जाने अनजाने में झुकते हैं और उसका खामियाजा योग्य व्यक्ति उठाता है। जी, क्या कहेंगे आप?
देखिए शरद जी, congress ने अपनी जो इस मामले में अवधारणा स्पष्ट कर दी कि हम ऊर्जावान, नवचेतना, नवजागृति के नौजवानों को अपनी तरफ से, congress की तरफ से ज्यादा से ज्यादा उम्मीदवार दिया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और इसका मूल कारण यह है कि चाहे एनएसयूआई हो, यूथ congress है, जैसा आप कह रहे थे कि नर्सरी एक पौध है और इसके बाद ही नया नेतृत्व तैयार होता है।
हम्म।
राजनीति का मूल मंत्र जो रहता है वो समाज की सेवा करना, और सामाजिक क्षेत्र में यदि युवा आकर वहां पर स्थापित होता है तो उसके अंदर के अंदर वो आत्मसात कर लेता है, ये अवधारणा बन जाती है कि मुझे समाज के लिए प्रतिबद्ध होकर कार्य करना है।
हम्म। हम्म।
तो इस नर्सरी में ज्यादा से ज्यादा यूथ congress, एनएसयूआई को और फ्रेश चेहरे लड़ाए जाएंगे।
हम्म।
ये congress ने अभी तक का अपना विचार विमर्श किया है।
हम्म।
और मैं आपकी पूरी बात का शरद जी समर्थन करता हूं कि जो आप कहते हैं कि विधानसभा भी वो लड़े, लोकसभा भी लड़े, फिर महापौर भी लड़ लें, तो इस अवधारणा का मैं भी विरोधी हूं कि नए चेहरों को, नए को मौका दिया जाना चाहिए ताकि congress की लीडरशिप में या किसी भी लीडरशिप में एक नया नेतृत्व तैयार हो।
हम्म।
और congress ने अभी इस समय यह संकल्पित होकर कार्य किया है कि हम नए ऊर्जावान चेहरों को आगे बढ़ाएंगे। जहां तक मेरा सवाल है, आपने मेरे बारे में भी कहा, मैं आपको धन्यवाद ज्ञापित करता हूं, लेकिन मैं आपकी जानकारी में दे रहा हूं कि आज से 35 साल पहले मैं नगरपालिका अध्यक्ष रह चुका हूं। 6 साल का मेरा कार्यकाल 35 साल पहले रहा है, उस 1985 से लेकर 1991 तक। लेकिन वो कुछ और आंतरिक राजनीति थी, उसके कारण मुझे फिर आगे का मौका नहीं मिल पाया, वो एक दिगर बात है।
कि हमारा इशारा उसी तरफ था योगेश जी कि 35 साल पहले जो व्यक्ति नगर पालिका अध्यक्ष रह चुका है वो 35 साल तक विधायक और दूसरे तमाम टिकट्स के लिए इंतजार ही करता रह जाता है।
लेकिन मैं जी
ये विसंगति किसी भी राजनीतिक दल में हो दूर होनी चाहिए। ये एक बड़ा सवाल है और बड़ा मुद्दा है। आ, मैं फिर आऊँगा आपकी तरफ दूसरे चरण में, लेकिन दिनेश जी की तरफ मैं आऊँगा। दिनेश जी, सरकारी दफ्तरों में जो सरकारीपन है उसकी एक बड़ी वजह ये मानी जाती है जो विसंगतिपूर्ण प्रमोशन का चैनल है। एक आदमी भर्ती होता है पुलिस में सब इंस्पेक्टर से और 25 साल बाद वो सब इंस्पेक्टर से सिर्फ तीन फूल वाला थान टीआई ही बन पाता है। और कई लोग तो ये भी हमारे पास मध्य प्रदेश पुलिस के एग्जाम्पल हैं कि वो रिटायर ही हो जाते हैं टीआई बनकर, यानी बमुश्किल एक या दो प्रमोशन के बाद उनकी कहानी समाप्त हो जाती है। राजनीतिक व्यवस्था में भी ये बात है कि आज एक पीढ़ी bjp में तैयार है जो 40 पार कर चुकी है और अब वो बेचैन हो रही है क्योंकि उसने अपना काम छोड़ा है मूल। कोई इसमें प्रोफेशनली काम कर रहा था, किसी का बिजनेस रहा, कोई किसान रहा, किसी ने सरकारी नौकरी छोड़ी। अब ये डेस्परेट हैं ये लोग कि साहब हमारे पिताजी सांसद नहीं रहे, हमारे काका जी अगर राजनेता और मंत्री नहीं रहे तो हमारे लिए क्या व्यवस्था होगी। अगर दिल्ली दरबार तक हमारी जुगाड़ नहीं है तो आप सिर्फ हमको या तो प्रवक्ता बना के बिठा देंगे या हमसे कहेंगे कि झंडा उठा के इंतजाम अली बने रहो। जी
देखिए शरद जी, हर जगह चाहे राजनीति हो या सरकारी व्यवस्था हो, एक पिरामिड होता है कि आप नीचे फैला हुआ ऊपर जो है, आप इस जो नगरीय निकाय के जो चुनाव हैं उसमें भी आप देखिए पार्षद की बहुत सारे पद इसके साथ साथ होंगे, जिसमें आप वार्ड मेंबर का भी कुछ लोग वहाँ से चुनाव लड़ते हैं, फिर ऊपर वो जाते हैं। लेकिन जो राजनीति है, राजनीति में गुटबाजी होती है और सरकार में जो होता है वो थोड़ा सा उनके नियम प्रक्रिया या जिस तरह से कार्य विस्तार हो रहा है उस हिसाब से पदों को आप नहीं जो है आप उनको स्वीकृत नहीं करते। लेकिन यहाँ जब राजनीति में गुटबाजी जैसे ही होती है, मेरा अपना पराई का जब भेदभाव होता है तो टिकट जब उस आधार पर दिए जाते हैं तो कई बार जो है जो लोग हैं वाकई जिनका जनाधार है या लोकप्रिय नेतृत्व जो होता है जिसको लेकर बार बार लोग कहते हैं, उसमें एक कुंठा आती है। और जहाँ जिस स्थान पर भी आप कुंठा को देखेंगे तो वहाँ आपको ऐसा नहीं लगेगा कि सकारात्मक वातावरण है, असंतोष आक्रोश होगा। तो ये निरंतर जो है चलने वाली प्रक्रिया है। इसलिए जो लोग हैं हमेशा पाँच दस साल में ये देखते हैं ना कि हम जो है नया नेतृत्व की हम मांग करने लगते हैं या देखते हैं कि नया नेतृत्व की आवश्यकता महसूस की जा रही, तो एंटी इनकम्बेंसी को रोकने के लिए राजनीति में ये ज़रूरी होता है कि आप जो 25-30 साल से लगातार जो चुनाव लड़ रहे हैं उनको आप किसी तरह से साइड लाइन करें, या तो टिकट की दौड़ से बाहर करें या फिर कोई और जिम्मेदारी दे करें, ताकि जनता का जो गुस्सा है या जनता में जो असंतोष है वो कम हो और नए चेहरे पर फिर से वो भरोसा करके आगे बढ़े। तो ये बहुत ज़रूरी होता है राजनीतिक दल, और इन्हीं को वो आधार बनाकर वो आगे बढ़ता है।
बिल्कुल आपने ठीक कहा ये बात। राहुल जी, आपकी पार्टी एक नवाचारी पार्टी के तौर पर भी देखी जाती है और ख़ासतौर से मोदी जी और शाह जी की जोड़ी ने कई नवाचार किए हैं। आ, आपने भी आ, इस बात से अपनी मर्यादा के भीतर तो इत्तेफाक जताया है कि आखिर मौका तो मिलना ही चाहिए और यंग ब्लड और नए चेहरों को सामने आना चाहिए। और दिनेश जी ने बहुत अच्छी बात ये कही है कि कई बार जो है एंटी इनकम्बेंसी या एंटी फटीग एक फैक्टर होता है, फटीग फैक्टर होता है कि आप थकान महसूस करते हैं कि बरसों बरस कोई व्यक्ति जो है तीस चालीस पैंतीस सालों से किसी जिम्मेदारी को निभाता चला आ रहा है। तो क्या आप महसूस करते हैं कि पार्टी फोरम में, मैं ये तो अपेक्षा नहीं करूंगा अंदर की बातें आप यहाँ कहेंगे, लेकिन फिर भी ये आखिर कैसे ये चीज़ एक बहुत एक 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 बहुत ही डिसिप्लिन तरीके से bjp का हिस्सा बने, ये तो ज़रूरी है राहुल जी।
नहीं, निश्चित रूप से शरद जी, क्योंकि अपने आप में केवल ये अभी मीडिया में चर्चा का विषय नहीं है। भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता जब भी बैठते हैं तो बहुत सारी चर्चाओं में भी एक विषय ये रहता है कि अपने आप में कैसे इन सारी चीज़ों को ठीक किया जाए। हम ऐसे बहुत सारे कार्यकर्ताओं को याद रखते हैं जो लगातार बहुत पहले अच्छी तरीके से एक्टिव हुआ करते थे, सक्रिय हुआ करते थे, लेकिन आज हम उनको जब ढूंढते हैं तो कहीं दिखाई नहीं देते। इसी तरीके से हम बात करें नेतृत्व क्षमता की, दिनेश जी भाई साहब बता रहे थे इस बात को कि लगातार पहले से भारतीय जनता पार्टी प्रयास करती रही कि नए लोग आगे आएँ, लेकिन आज अगर बात करें तो मतलब मुझे भी कहीं ना कहीं अगर अब राजनीति से इतर बात करूँ तो हम लोग सब बैठ के ये बात कर रहे हैं, तो इसमें यह भी हमारा चर्चा का विषय होना चाहिए कि जो लोग 25 से 30 साल से लगातार पार्षद का चुनाव लड़ते रहे वो भी कहीं ना कहीं इसमें दावेदार क्यों नहीं दिखाई दे रहा है, किस कारण से वो पीछे रह जा रहे हैं, उस पर भी मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक अपने आप में रिसर्च होना चाहिए, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का सदैव ये प्रयास रहता है कि कार्यकर्ता आए, एस्टेब्लिश हो, उसको काम भी मिले और उसकी कंसिस्टेंसी बनी रहे। तो कंसिस्टेंसी में अगर यहीं कहीं भी पीड़ा हो रही है, आगे पीछे हो रही है, तो उसके मूल कारण क्या है, उसकी जड़ में भी अगर हम जाएंगे तो निश्चित रूप से राजनीतिक व्यवस्था को मजबूत बना पाएंगे।
ठीक बात,
सरकार आरक्षण की व्यवस्था करती है, लेकिन आरक्षण का लाभ जो है कई बार उस महिला को नहीं मिल पाता, उस जनप्रतिनिधि को नहीं मिल पाता जिसको मिलना चाहिए। ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं जिनमें निश्चित रूप से चर्चा होती रहनी चाहिए। लेकिन अभी हमें लगता है कि जहां तक इस पूरी डिबेट का मूल विषय है, इसमें हमें लगता है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अपने आप में कहीं ना कहीं एक अपने आप फॉर्मूले में अपने आप को कैटेगरीली सेलेक्ट कर लेगी, अलग कर लेगी, अलग कर लेगी, जिसमें लेकर हम लोग अपने आप में जनता को निश्चित रूप से अलग दिखाई देंगे। और जहां तक विकास की बात है, विकास और भारतीय जनता पार्टी अब एक सिक्के के दो पहलू हो चुके हैं। हमारा पूरा विश्वास है जनता हमको ही चुनेगी।
बिल्कुल। और ये जब आपकी पार्टी एक बड़े फैसले करने वाली पार्टी है, एक सरकार है, केंद्र की मैं बात कर रहा हूँ, और ऐसे बड़े बड़े फैसले किए हैं जिनकी बड़ी चर्चा है, तो निश्चित तौर पर संगठनात्मक सुधार के भी बड़े फैसले होने चाहिए। और यहाँ मैं नरेंद्र सिंह तोमर को याद करूँगा, जिन्होंने करीब करीब पाँच साल पहले हमसे भी बातचीत में ये कहा था कि मैंने तो दिल्ली को एक मैसेज ये दिया है कि 2015 को जो बीत चुका है संगठन वर्ष के रूप में मनाएं और संगठन की महत्ता, इंपॉर्टेंस और कार्यकर्ता को केंद्र में रखकर हम अपने आगे की रूपरेखा तय करें। ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। योगेश जी, आप इसको बहुत बेहतर समझ सकते होंगे क्योंकि सेवा दल को भी आपने उसका नेतृत्व मध्य प्रदेश में किया है और congress की कमजोरी के पीछे दरअसल कार्यकर्ता का टूटा हुआ मन है, और मन क्यों टूटता है ये किसी से छिपा नहीं है। आप पांच साल चुनाव के लिए जब मेला लगता है तो आप उसको नदी के घाट तो बड़े उत्साह से बुलाते हैं और वो बड़ी उमंग से तैयार होकर पहुंचता भी है, लेकिन वहां देखता है तो दुष्यंत जी के शब्दों में, लेकर उमंग संग चले थे हंसी खुशी, पहुंचे नदी के घाट तो मेला उजड़ गया। दुख को बहुत सहेज कर रखना पड़ा हमें, सुख तो किसी कपूर की टिकिया सा उड़ गया। कब तक कार्यकर्ता का ये जो उम्मीद रूपी कपूर है ये ऐसे ही हवा में उड़ता रहेगा?
देखिए शरद जी, आपने बहुत ही अच्छी बात कही। जो राजनीति में अधीरता कायम हो रही है, जो वास्तव में वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो अधीरता और जिसको कहते हैं कि अवसरवादिता या मौसमी राजनीति, मौसमी राजनीति में इसलिए कहूंगा कि मैंने कई वरिष्ठ नेताओं को कहा है कि congress के लिए सबसे महत्वपूर्ण यह है कि हम खानदानी व्यक्तित्व को निकालें और हम उन मौसमी या अवसरवादी नेताओं से बचें कि जो सिर्फ एक तरीके से लाभ के लिए congress में आ जाते हैं, मिलावटी नेता होते हैं। उससे यदि congress दूर होकर कार्य करेगी तो अच्छी संभावनाएं हमारे पास भी खानदानी और समर्पित लोगों की फौज है। हमें याद है कि कोई इंदिरा जी की बात करते हैं, कोई नेहरू जी की बात करते हैं, तो उन खानदानी परंपराओं के नौजवानों को congress में ज्यादा से ज्यादा बढ़ाया जाना आवश्यक है। मैं अपना विज्ञापन नहीं कर रहा हूं, लेकिन मैं आपको एक बात कह देना चाहता हूं कि 91 में जब मेरा टिकट विधानसभा का कटा, उस समय मेरी स्थिति यह थी कि मैं निर्दलीय चुनाव जीत जाता, लेकिन मेरे पिता ने सिर्फ एक बात कही कि बेटा अपन यदि congress में चुनाव जीत भी गए तो क्या फायदा, क्योंकि फ्रीडम फाइटर परिवार से हम लोगों की एक श्रृंखला चली आ रही है। तो वो जो जज्बात, जो भावना आज congress के लिए यही महत्वपूर्ण हो गया है कि हम इन चीजों को ढूंढें। और शायद मुझे अब लग रहा है कि संकेत मिलने लगे हैं कि congress खानदानी व्यक्तित्वों को देख रही है और जो मिलावटखोर होते हैं, जो व्यावसायिक रूप से दूसरी पार्टी से जुड़े रहते हैं और अवसरवादिता के खिलाफ या वो अंगूर खट्टे हैं वाली बात करते हैं, टिकट मिल गए तो साथ congress है, नहीं तो अंगूर खट्टे हैं और एकदम आलोचना करने लगते हैं। तो इन सब मुद्दों पर आज हमें चैतन्य होना पड़ेगा, जब भी हम दुष्यंत कुमार की इस रचना को कालजयी रचना कह सकते हैं। और निश्चय ही congress में इस स्थिति कवायद शुरू हो गई है।
हम्म।
congress में ये परंपरा अब परिष्कृत रूप से आ रहा है, अब प्यूरिफाई वातावरण आ रहा है और निश्चय ही congress के लिए शुभ संकेत है कि आने वाला कल congress के लिए बहुत अच्छा होगा।
आ, बिल्कुल राहुल जी, मुझे एक छोटी टिप्पणी आपकी ज़रूर लूँगा। मुझे एक लोकसभा चुनाव याद आता है और आपकी पार्टी के एक सीनियर लीडर याद आते हैं, समझने वाले समझ जाएंगे, नाम मैं नहीं लूँगा। आ, उनको एक पार्टी के बड़े नेता को मनाने की जिम्मेदारी दी गई, बेहद बड़े कद्दावर नेता को, कि वो लोकसभा चुनाव न लड़ें। और वो भी एक जगह से दावेदारी कर रहे थे, तो उनसे कहा गया कि आपका समायोजन बिल्कुल किया जाएगा। वो भी उमंग संग लेकर आगे बढ़े और उन बड़े नेता को उन्होंने बड़ी, क्योंकि वो भी बड़े नेता थे, कस्में वादों के साथ उन्होंने उनको मनाया, लेकिन उनका मामला, उनका पत्ता कट गया। और वो यही कहते रहे कि मेरी प्रतिष्ठा का क्या, अगर मुझे कह दिया जाता तो मैं भी उन बड़े नेता के साथ बैठ के ये कह देता कि मैं भी चुनाव लड़ने का इच्छुक नहीं हूँ। आखिर आपके यहाँ ऐसे जितने भी एकनिष्ठ एकलव्य हैं, क्यों द्रोणाचार्य उनसे अंगूठा मांग लेते हैं हर बार?
नहीं देखिए शरद जी, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़ा परिवार अब बन चुका है और इतने बड़े परिवार में जिस तरह से संरचना को बार बार पुनर्स्थापित करना चाहिए उसकी भी आवश्यकता लगातार रहती है, उस पर पार्टी प्रयास कर रही है। आपने देखा है कि लगातार जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता बढ़ी है, चाहे नवयुवाओं की बात करें, चाहे बाकी की बात करें, प्रोफेशनल्स की बात करें, उसको देखते हुए सभी की इच्छा रहती है कि उन्हें कोई ना कोई दायित्व मिला जाए। केवल वरिष्ठों की बात करें या जो अपने आप में बहुत सीनियर हो चुके हैं, टिकट कराएगा, उनका विषय नहीं है। ये विषय अपने आप में सभी का है। इसको मिलकर जो है राजनीतिक व्यवस्था में सबको मिलकर हल करना चाहिए। और हमें लगता है कि निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी में, क्योंकि हमारे यहाँ समन्वय और संवाद की परिस्थिति बहुत अच्छी रहती है, लगातार हमारे कार्यकर्ताओं से सबकी बातचीत रहती है, हमारे यहाँ संगठन मंत्री व्यवस्था रहती है, इसलिए हम लोग इस मामले को कहीं ना कहीं टैकल करना आसानी से कर लेते हैं। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का सदैव प्रयास रहेगा कि कोई भी यदि नए फॉर्मूले को अपनाना है और कार्यकर्ता को संतुष्ट और संतोष में रखना है तो उसके लिए हमेशा अग्रसर होते रहेंगे।
कंक्लूडिंग रिमार्क क्या रहेगा दिनेश जी?
देखिए शरद जी, बड़ा कुनबा होता है तो संभालने में बहुत सारी मेहनत लगती है। ये जो हम देख रहे हैं ना कि अभी आज भारतीय जनता पार्टी जिस आकार में है वो कभी congress पार्टी हुआ करती थी। अभी योगेश जी जिक्र कर रहे थे बहुत सारी बातों का, तो मुझे याद आ रहा था कि जब नगरीय निकाय के चुनाव में फ्री फॉल और कर दिया था congress ने, उम्मीदवार तय नहीं कर पाई थी और वो विवाद वहाँ इंदौर से ही चालू हुआ था, ऐसा मुझे याद आता है कि वहीं से हुआ था।
जी।
और नगरीय निकाय के चुनाव में जो है इतने ज़्यादा दावेदार होते हैं कि बड़ा मुश्किल होता है। आप विधानसभा लोकसभा से भी बहुत ज़्यादा कठिन होता है इसमें उम्मीदवार जो है तय करना। तो मुझे लगता है कि इसमें निचले स्तर का जो तबका, जो संगठन है उसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है और उसी भूमिका को उसको रखा जाएगा केंद्र में, तो निश्चित तौर पर जो है राजनीतिक दल इसमें काफ़ी सफल होंगे उम्मीदवार तय करने।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। और भारतीय जनता पार्टी से उम्मीदें इसलिए हैं कि जब आप जो दावा भी रहता है और जो सच्चाई भी है कि आप वोट बैंक की राजनीति से ऊपर उठकर डीमोनेटाइजेशन और जीएसटी जैसे बड़े फैसले करते हैं और उसके बाद और भी बड़े फैसलों की श्रृंखला करते हैं जिसमें किसान विधेयक को भी हम बेहिचक शामिल कर सकते हैं, तो फिर आप विनेबिलिटी के फैक्टर के आगे सरेंडर क्यों कर देते हैं? हो सकता है कि आप उन चेहरों पर जो बहुत बड़े चेहरे नहीं हैं उन पर दांव लगाएं तो आप चुनाव में सफलता ना हासिल करें, लेकिन एक चुनाव में असफलता आने वाले चार पांच चुनाव में सफलता की गारंटी बनती है, क्योंकि एक बार आपने इस चेहरे को मौका दिया और फिर उसके बाद अगर उसको आपने फिर झोंक दिया कि अब आप पीछे रहिए, तो ये कोई तरीका ठीक नहीं है। प्रयोग करना ही चाहिए। congress इस प्रयोग से बची शायद, जिसका जिक्र हमें, जिसका उल्लेख हमें congress कार्यकर्ताओं की पीड़ा में दिखता भी है, तो आज वो कहाँ चली गई है ये किसी से छिपा नहीं है। और bjp जो बहुत ही क्लेवरली अभी राजनीति में कदम आगे बढ़ा रही है, कम से कम वो अपने प्रतिद्वंदी congress से इस मामले में तो सीख ले ही सकती है कि अगर कार्यकर्ता को आपने उपेक्षित किया तो बहुत बड़े-बड़े मुद्दे और बहुत बड़े-बड़े विषय होने के बाद भी आप सफल नहीं हो सकते हैं। बहुत धन्यवाद राहुल जी, बहुत धन्यवाद योगेश जी, धन्यवाद दिनेश जी। बने रहिए Bansal News पर। नमस्कार।